साहब, मैंने चाकू से अपनी पत्नी को मार डाला है। उसकी लाश घर के बाथरूम में पड़ी है। किसी सिपाही को भेजकर उसे उठवा लो। ये शब्द जब थाने में बैठे पुलिसकर्मियों के कानों में पड़े तो वह अपनी कुर्सी छोड़कर ही खड़े हो गए। ये शब्द थे एक शौहर के, जिसने अपनी बीवी का कत्ल किया, चार दिन दिल्ली में घूमा और फिर थाने में पहुंचकर सरेंडर कर दिया। मामला उत्तर प्रदेश के अलीगढ़ जिले का है। यहाँ एक बीवी को अपने शौहर से मोबाइल फोन का पासवर्ड मांगना भारी पड़ गया और उससे अपनी जान से ही हाथ धोना पड़ा। मोबाइल पासवर्ड मांगने की जिद पर अड़ी बीवी की शौहर ने बड़े ही बेरहमी से हत्या की और मौके से भाग निकला। दरअसल हरदुआगंज के रहने वाले महराज का चार साल पहले राजानगर की नगमा के साथ निकाह हुआ था। महराज बाइक मिस्त्री है, उसकी एक बेटी नायरा है। नगमा को शक था कि उसके शौहर का किसी अन्य महिला से अवैध संबंध है। इस बात को लेकर दोनों में अक्सर कहा सुनी होती थी। शनिवार देर रात महराज जब दुकान से घर पहुंचा तो फिर से विवाद खड़ा हो गया। नगमा ने महराज से उसका मोबाइल मांगा, उसका पासवर्ड पूछा। महराज को गुस्सा आ गया और उसने नगमा पर चाकू से हमला कर उसकी हत्या कर दी। इसके बाद दो मिनट तक उसका गला दबाए रखा ताकि बचने की कोई गुंजाइश ही न रहे। महराज ने नगमा की लाश को घर के बाथरूम में फेंक दिया, घर में बाहर से ताला लगा दिया और बेटी को इलाके में ही रहने वाली अपनी बहन के यहाँ छोड़कर फरार हो गया। भागने के इरादे से वह ट्रेन से सीधे दिल्ली पहुंचा। दिल्ली पहुंचकर उसे डर लगा कि किसी न किसी दिन तो पकड़ा ही जाएगा, जिसके बाद वह सोमवार रात अलीगढ़ लौटा और रात में थाने पहुंच गया। अपना जुर्म कबूल करते हुए बताया कि लाश घर के बाथरूम में पड़ी है। पुलिस उसे लेकर घर पहुंची। ससुराल से उसके साले को बुलाया गया, तब घर का दरवाजा खोलकर बाथरूम से शव को बरामद किया गया। इस मामले में अब मृतक महिला के भाई वाजिद ने महराज, उसकी बहन मुमताज, भाई, मां को नामजद कर हत्या का मुकदमा दर्ज कराया है, जिसमें दहेज में बाइक और दो लाख रुपए के लिए परेशान करने और उसकी हत्या करने का भी आरोप लगाया गया है। नगमा के भाई वाशिद ने बताया कि शादी के बाद सब कुछ ठीक चल रहा था, लेकिन कुछ दिन बाद नगमा को पति महराज पर शक होने लगा। वो मोबाइल देखने के लिए मांगती थी तो वो देने से इनकार करता था, पासवर्ड लगा रखा था। इस बात पर दोनों में दूरियां बढ़ गई थी और रोजाना ही लड़ाई झगड़े हुआ करते थे। बस इसी बात को लेकर उसकी बहन को मार दिया गया। नगमा की बेटी अपनी बुआ चाची के पास है और नगमा की हत्या की खबर पर आरोपी भी फरार हो गए हैं। पुलिस इन सभी की फिलहाल तलाश में जुटी है। वहीं नगमा का परिवार उसकी बेटी को अपने पास लाना चाहता है। नगमा की भाभी निशा ने बताया कि शनिवार रात करीब दस बजे उसकी और नगमा की मोबाइल पर बातचीत हुई थी। तब तक नगमा ने कुछ नहीं बताया था और सब कुछ ठीक था, लेकिन सोमवार रात करीब दो बजे पुलिस महराज को लेकर उनके दरवाजे पर पहुंचती है, तब पता चलता है कि नगमा की हत्या कर दी गई है। वहीं इस मामले में सीओ अमृत जैन ने बताया कि वारदात की जानकारी आरोपी ने खुद थाने पहुंचकर दी, उससे पूछताछ जारी है और मामले की जांच पड़ताल चल रही है।